हेलो साथियों, हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से आपके बीच मैं एक बार पुनः आ चुका हूं। मेरे जितने भी साथी हैं फार्मासिस्ट के लिए आवेदन ऑनलाइन अप्लाई करने वाले सारे कैंडिडेटों को इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखना है। देखिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा अगर आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देख लेते हैं तो, नहीं तो आप लोग को बहुत ऐसी चीज़ है जो अगर आपको छूट जाते हैं तो बहुत ही दिक्कत होगा। मैं ज़्यादा टाइम लेप्स नहीं करूंगा इधर उधर की बातों में, डायरेक्ट पॉइंट पर चलूंगा और वीडियो को शुरू करूंगा। वीडियो शुरू करने से पहले दो छोटी रिक्वेस्ट कर लेता हूं। एक, वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा मेरे प्यारे भाई, आपके लाइफ का बात है, मैं इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा, फिर फॉर्म को अप्लाई करिएगा। दूसरी बात है, अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और अपने भाई के लिए, मेरे लिए चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर दीजिएगा। BTSC से रिलेटेड एक एक पॉइंट पर मैं बात करूंगा आपको, अभी से लेकर के जब तक आपकी ज्वाइनिंग नहीं हो जाती है तब तक मैं वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट देता रहूंगा। और बिहार स्वास्थ्य विभाग का तो नंबर वन आपके लिए ये चैनल होगा ही, क्योंकि मैं हर एक चीज़ सबसे पहले अपडेट देता हूं। आप लोग देखते रहिएगा, आपको खुद ही समझ में आ जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे दूं कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग के वेबसाइट पर आपको फॉर्म भरने के लिए लिंक एक्टिव कर दिया गया। मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा इसी वीडियो में फॉर्म अप्लाई करने के लिए, आप लोग घबराइएगा नहीं, हर एक चीज़ क्लियर कर दूंगा एक ही वीडियो में। तो जब वेबसाइट पर यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए लिंक को एक्टिव कर दिया गया, लिंक काम कर रहे हैं, तो आप लोग को करना क्या है कि सबसे पहले हड़बड़ाना नहीं है। करना क्या है, हड़बड़ाना नहीं है कि जल्दी से मुझे फॉर्म को अप्लाई करना है, जल्दी से मुझे नहीं। एक महीना तक फॉर्म भरने का टाइम है, पूरे तीस दिन का। और फॉर्म भरने में कितना देर लगेगा, तो तीस मिनट। तीस मिनट बहुत हो गया, तीस मिनट लगेगा। मान लीजिए एक ही घंटा, तो तीस दिन के में हम एक घंटा नहीं निकाल पाएंगे फॉर्म भरने के लिए। इसीलिए हड़बड़ा करके फॉर्म नहीं भरेंगे, दो चार दिन रुक जाइए तब फॉर्म भरिएगा। अब आप लोग सोचते होंगे कि सर ऐसा आप क्यों बोलते हैं। देखिए ये मार्क स्कीम है, मैं बार बार अभी से चिल्ला रहा हूँ, गलती मत करिएगा। ये मार्क स्कीम है, मेरिट के बेस पर है, और इस मेरिट बेस में मार्क आधारित प्रक्रिया में जो फॉर्म जो भरा जाता है ना, उसी के आधार पर मेरिट बनेगा। अब फॉर्म भरने में अगर जल्दीबाजी में मान लीजिए कि सर्वर एरर के कारण या फिर वेबसाइट बहुत बिजी चल रहे हैं, बहुत सारे लोग एक ही साथ ऑनलाइन करेंगे, तो इस वजह से अगर आपके फॉर्म में दिक्कतें हो जाती है तो कितनी बड़ी समस्या होंगे। इसीलिए दो चार दिन में रुक जाने के लिए बोलता हूँ। बाकी आप लोग करने के लिए कर सकते हैं, लेकिन एक दो दिन हो जाता है तो वो रनिंग मोड में आ जाता है वेबसाइट, क्योंकि कोई भी चीज़ का जब वेबसाइट बनता है तुरंत तो उसमें बहुत सारी चीज़ देखा जाता है, एक दो प्रैक्टिकल भी होते रहता है, तो उन सारी चीज़ों के लिए दो तीन दिन छोड़ देना चाहिए, फिर अप्लाई करेंगे तो बेहतर होगा। एक पॉइंट क्लियर। दूसरी पॉइंट, ये मार्क आधारित प्रक्रिया है, तो आपको हर एक पॉइंट को सही सही फॉर्म को अप्लाई करना है। जैसे आपका अपना नाम, पिता का नाम, एड्रेस, यहाँ जो फार्मेसी का जो मार्क है, डिप्लोमा फार्मेसी का उसका मार्क, टेंथ का मार्क, ट्वेल्थ का मार्क, फिर यहाँ पर बी फार्मेसी किए हैं या फिर एम फार्मेसी किए हैं, तो इन सारे चीज़ों के जो मार्क है वो आपको अच्छी तरीके से, एक स्पेलिंग तक गलत नहीं होना चाहिए। अगर एक स्पेलिंग भी गलत हो जाता है तो दिक्कत होगा, क्योंकि ये मार्क आधारित है, क्योंकि आपने जो डिटेल्स भरिएगा उसी के माध्यम से वो आगे कार्य करेंगे। परीक्षा तो है नहीं कि हाँ मेरी परीक्षा के अंक के आधार पर होगा, बाद में भी ठीक हो जाएगा, इसलिए एक भी डिटेल्स गलत नहीं भरेंगे। ये बात नोटिस में भी लिखा हुआ है, इस चीज़ को समझिए। मैं ए एन एम की वैकेंसी की बात कर रहा हूँ, x ray technician, O C जी, ई सी जी, उससे पहले भी बहुत सारे वैकेंसी सब में लोग गलतियां करती है और वहाँ पर छांट दिया जाता है, जबकि आप जेन्युइन कैंडिडेट होते हैं, सही कैंडिडेट होते हैं। इसलिए इस पॉइंट को ध्यान देंगे। तो आप इन पॉइंट को शायद समझ गए होंगे कि हमें कोई गलतियां नहीं करना है, हर एक पॉइंट को देखना है, हर एक स्पेलिंग को देखना है, हड़बड़ाना नहीं है, आराम से फॉर्म भरना है। साइबर कैफ के पास जाइएगा तो जब साइबर कैफ आराम स्थिति में हो, उसके पास कोई लोग नहीं हो, तभी फॉर्म अप्लाई करवाइएगा साइबर वाले से। साइबर वाले ए एन एम के फॉर्म भरने टाइम बहुत को गलती किए हैं। अब आप साइबर वाले को गलती कहें या फिर स्टूडेंट को गलती कहें, आप दोनों को भी गलती कह सकते हैं। तो इसलिए अभी हड़बड़ाना नहीं है, आराम से फॉर्म को अप्लाई करना है। तो इस बात को समझिए। अब फॉर्म अप्लाई करने के लिए क्या जरूरत पड़ेगा, तो डॉक्यूमेंट का, क्योंकि डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वही डॉक्यूमेंट उनके पास जाएंगे, तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए। अब ये जो डॉक्यूमेंट क्या-क्या चाहिए मैं आपको डॉक्यूमेंट का लिस्ट दिखा देता हूँ। उतना डॉक्यूमेंट आप लोग अपने पास सुरक्षित कर लेंगे, उसके बाद ही फॉर्म भरने के लिए आप लोग अप्लाई करने के लिए शुरू करिएगा। तो चलिए स्क्रीन पर हम आपको डॉक्यूमेंट दिखा देते हैं, फिर अप्लाई करने के लिए स्टेप बाय स्टेप हम लोग शुरू करेंगे। आप लोग देख लेना है कहाँ पर क्या भरना है। तो चलिए स्क्रीन पर देखते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट को।
डॉक्यूमेंट का हम लोग लिस्ट देख लेते हैं। सबसे पहले आपके पास टेंथ का मार्कशीट होना ज़रूरी है। उसके बाद दोस्तों टेंथ का सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। फिर ट्वेल्थ का तो रहना ही ज़रूरी है, क्योंकि ट्वेल्थ के आधार पर तो आपका यहाँ पर रिजल्ट बनने वाला है। उसके बाद ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट भी ज़रूरी है। और डी फार्मा यानी कि डिप्लोमा फार्मेसी तो सबसे पहले ज़रूरी है, क्योंकि इसी के आधार पर आपका मेरिट बनेगा। तो डिप्लोमा फार्मेसी आपका मार्कशीट तीनों ईयर का होना ज़रूरी है। और उसके बाद डी फार्मा का सर्टिफिकेट, साथ ही दोस्तों बिहार फार्मेसी नर्सिंग काउंसिल का आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर होना ज़रूरी है। जिनके पास बिहार फार्मेसी नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन नहीं होगा वो फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अगर आप बी फार्मा का कोर्स कर चुके हैं तो बहुत अच्छी बात है, ये भी होना चाहिए। अगर अगर कोर्स किए हैं तो मार्कशीट रखिए, उसका सर्टिफिकेट रखिए। साथ ही अगर आपने एम फार्मा भी किए हैं तो एम फार्मा का मार्कशीट और उनका सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। अब दोस्तों रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट में पहले ही बात करते हूँ कि बिहार फार्मेसी नर्सिंग काउंसिल का आपका फार्मेसी काउंसिल का आपका रजिस्ट्रेशन होना ज़रूरी है। एक्सपीरियंस है तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, experience certificate civil surgeon sir से बनाने का कोशिश करिएगा, आप लोग यहाँ से बनाएंगे तो बेहतर होगा। Caste certificate S C S T candidate जो भी है वो जाति प्रमाण पत्र बना लेंगे, और आवासीय प्रमाण पत्र सभी जाति के कैंडिडेटों को बनाना है, चाहे वो जनरल हो कोई भी कैटेगरी हो। अब एनसीएल प्रमाण पत्र, एनसीएल सर्टिफिकेट क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र, ईबीसी जाति के और यहाँ पर बीसी जाति के जितने भी कैंडिडेट हैं सभी को बनाना जरूरी है। जो स्वतंत्रता सेनानी के हैं वो फ्रीडम फाइटर बना लेंगे। और आधार कार्ड तो सबके लिए ज़रूरी है। और फोटो आप लोग देख लीजिएगा नोटिस में, नोटिस में फ़ोटो दिया होगा व्हाइट बैकग्राउंड के बारे में, तो वो फोटो आपके पास होना ज़रूरी है, एक बार देख लीजिएगा। विकलांग अगर है तो विकलांग का सर्टिफिकेट चाहिए, और जो ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आते हैं वो ईडब्ल्यूएस का तो ज़रूर से ज़रूर बना के रखेंगे। तो इतने सारे डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है तो पहले इकट्ठा कर ले, उसके बाद फॉर्म अप्लाई करने के लिए शुरुआत करें। अब चलिए हम लोग वीडियो को और भी आगे करते हैं।
तो आपने डॉक्यूमेंट का लिस्ट देख लिया, पूरी कंप्लीट डॉक्यूमेंट देख लिया कि क्या-क्या अपने पास रखना है और अप्लाई करने के टाइम में, तो ये चीज़ हो गया। अब साथियों हम लोग चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर और एक एक चीज़ को देखते हैं कहाँ से हम लोग अप्लाई करेंगे और कहाँ पर क्या-क्या फॉर्म को भरेंगे।
हम लोग अपने मोबाइल के गूगल पर आ गए, या फिर आप लोग लैपटॉप खोलिएगा तो लैपटॉप के गूगल पर आ जाइएगा। और यहाँ पर हम लोग इसमें सर्च क्या करेंगे, BTSC। अब जैसे यहाँ पर सर्च करेंगे तो BTSC सर्च करके आ गया। अब दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा तो दो चीज़ दिखाई देगा, दिखाई देगा आपको एक परीक्षा और एक यहाँ पर welcome. दोनों BTSC का ही वेबसाइट है, दोनों पर आप लोग क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको फॉर्म ऑनलाइन अप्लाई करना है तो परीक्षा वाले पर हम लोग क्लिक करेंगे। तो चलिए क्लिक कर दिए परीक्षा पर। अब जैसे ही परीक्षा पर क्लिक करेंगे इस तरह से खुल करके आपके सामने आएगा। और अब जैसे ही आएगा है ना, बाएं साइड में आपको ये देखना है ऑल नोटिफिकेशन एडवर्टाइजमेंट, ये देख लेना है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करिएगा तो आपके सामने इस तरह से खुल करके सामने दिखेगा direct pharmacist advertisement number, registration date, registration last date, fee deposition date, form submission last date और view advertisement, apply user instruction, ये सारी चीज़। इन सारी चीज़ों में देख लीजिए लास्ट डेट चार पाँच दो हज़ार तेईस तक है, यानी पूरे एक महीना तक आप लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यूजर इंस्ट्रक्शन को अगर आप लोग क्लिक करते हैं तो कैसे कैसे फॉर्म को अप्लाई करेंगे उसके बारे में लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो इसे भी आप लोग क्लिक करके पढ़ सकते हैं। व्यू एडवर्टाइजमेंट मतलब नोटिस को आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। अगर अप्लाई करना है तो हम लोग क्या करेंगे, अप्लाई पर क्लिक करेंगे। तो चलिए अप्लाई पर हम लोग क्लिक कर दें। अप्लाई पर क्लिक करेगा तो इस तरह से खुलेगा। अब हम लोग को सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अब रजिस्ट्रेशन पर हम लोग इसे क्लिक करेंगे। अब जैसे रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, कृपया ध्यान दें, पंजीकरण पूरा करने के लिए निम्नलिखित विवरण आपके पास होना चाहिए, यानी कि जो जो विवरण होना चाहिए लिखा हुआ है। तो आप लोग इसे एक बार पढ़ भी सकते हैं। वैसे हम जो डॉक्यूमेंट है वही डॉक्यूमेंट के बारे में है, पूरा चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, वो सारा चीज़ आपको देख लेना है। अब दोस्तों क्या करेंगे, हम लोग इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद I accept पर क्लिक करेंगे। अब इसे हम लोग क्लिक कर दिए। क्लिक करने के बाद हम लोग I accept पर क्लिक करेंगे तो आगे पेज खुल करके आया और यहाँ से हम लोग सारा चीज़ देखेंगे। अब क्या करना है, यहाँ पर आपको कैंडिडेट का नाम, यानी कि इस बॉक्स में आपका नाम, फादर्स का नाम, मदर का नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, कौन सा डे, कौन सा मंथ, ईयर, आप जेंडर मेल है कि फीमेल, आप मैरिड है कि अनमैरिड है, सिटीजन इंडियन, रिलीजन हिंदू ही तो हिंदू, जो जिस कैटेगरी के होंगे, मुस्लिम वाला मुस्लिम, हिंदू वाला हिंदू, डोमिसाइल स्टेट में तो बिहार का है तो बिहार के, अदर स्टेट है तो दूसरा, जो जो जिस स्टेट के होंगे वो सेलेक्ट करेंगे। जैसे अब जैसे मैं यहाँ पर नाम लिखना है, मान लीजिए यहाँ पर नाम, मेरा नाम चंदन है, तो यहाँ पर हम लोग ऐसे C H A N D A N Chandan लिख दिए। फादर्स नेम जो रहेगा वो लिखेंगे। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि मैं कह क्या रहा हूँ। इस तरह से हम लोग सारा चीज़ को भरते भरते नीचे आएंगे। अब देखिए यहाँ पर ध्यान देंगे, कह रहा है क्या आप सरकारी कर्मी हैं, थे, नियमित संविदा, यानी कि अगर आप संविदा पर कार्य कर रहे हैं तो इसमें क्या करेंगे, यस पर क्लिक करेंगे, नहीं है तो नो पर क्लिक करेंगे। तो मान लीजिए हम नहीं हैं संविदा कर्मी तो नो पर क्लिक कर दिए। अब नो पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से खुलेगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर कह रहा है कि were you eligible for last publish advertisement number छः जीरो छः दो हज़ार छः, यानी दो हज़ार फॉर्म में जब फॉर्म दो हज़ार छः में जब वैकेंसी आया था उस टाइम में आप एलिजिबल थे, अगर एलिजिबल थे तो हाँ करेंगे, नहीं थे तो नो करेंगे। देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हाँ या नो, तो आप उस टाइम में एलिजिबल थे क्या इस वैकेंसी के टाइम में जब ये वैकेंसी निकला था, तो अगर एलिजिबल होंगे इस वैकेंसी के टाइम में तो यस पर क्लिक कर देंगे, नहीं तो नो पर। उसके बाद यहाँ पर अपना परमानेंट एड्रेस भर देना है। परमानेंट एड्रेस भरने के बाद यहाँ पर एकेडमिक क्वालिफिकेशन डिटेल्स भरना है, यानी कि आपके मार्क, और यहीं पर हर चीज़ अच्छा तरीका से भरना होगा। जैसे कि बोर्ड का नाम, किस बोर्ड से उस बोर्ड इसमें सेलेक्ट करेंगे, कौन सी ईयर पास की हो, रोल नंबर, यहाँ पर इवैल्यूएशन टाइप यानी कि परसेंटेज में होगा तो परसेंटेज, कितना मार्क प्राप्त किए हो, मैक्सिमम मार्क कितना था, ये सारा डिटेल्स भरते हुए हम लोग को कहाँ पर आ जाना है, यहाँ पर नीचे आ जाना है। नीचे क्या करेंगे, view and validate and preview, validate and preview पर क्लिक करेगा तो आप जो डिटेल्स भरे रहिएगा वो आपको दिखाई देगा, तो आप लोग को उसे अच्छे तरीके से चेक कर लेना है। चेक करने के बाद वैलिडेट प्रीव्यू करिएगा तो आपको कंफर्म करने के लिए आएगा, कंफर्म का क्लिक करके आप लोग देखिएगा तो आपके मोबाइल नंबर पर, ईमेल आईडी पर आपके रजिस्ट्रेशन नंबर चला जाएगा। तो साथियों आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करने की प्रक्रिया सीख गए होंगे। प्रक्रिया करने के बाद, रजिस्ट्रेशन करने के बाद पुनः आप लोग लॉगिन करके आगे की प्रोसेस कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक दो जानकारी दूंगा। जानकारी मैं आपको ये देना यहाँ पर चाहूँगा कि रजिस्ट्रेशन आपको एक ही बार होगा, रजिस्ट्रेशन एक ही बार होगा, इसीलिए सोच समझ करके एक एक स्पेलिंग को देख करके हड़बड़ाना नहीं है। बार बार इसलिए कह रहा हूँ कि आपको सुधार नहीं होगा और इसमें गलती भर दीजिएगा तो बाद में सुधार नहीं होगा, आपका मेरिट लिस्ट नहीं बनेगा, रिजल्ट नहीं बनेगा, दिक्कत आएंगी, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ। और इस तरह से आपको करना है, आगे करना है। साइबर कैफ में जाइएगा तो हाँ हाँ मत मिलाते रहिएगा कि हाँ सर, हाँ भैया, हाँ भैया, उसको देख करके आप लोग हाँ हाँ भरिएगा, नहीं तो गलती भरिएगा, दिक्कत होगा। आप शायद समझ गए होंगे यहाँ पर कैसे कैसे करना है और किन किन सारे बातों पर ध्यान देना है। खास करके जो ध्यान देने वाली बात होगा वह आपके डिप्लोमा का मार्क, टेंथ का मार्क, ट्वेल्थ का मार्क, क्योंकि मेरिट इसी पर बनेगा। तो टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा इनका मार्क तो बिल्कुल आसानी से और एक एक पॉइंट को कवर करके देखेंगे। थोड़ा भी मन में डाउट होगा मत भरिएगा, रुक जाइएगा, दो तीन दिन सोच लीजिएगा, एक दो से पूछ लीजिएगा, कंफर्म जानकारी होने के बाद ही फॉर्म को फाइनल सबमिट करिएगा, है ना। कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का जवाब दूंगा, आपको हेल्प कर सकता हूं वहां से। तो चलिए आप समझ गए होंगे और वीडियो को और भी आगे करते हैं।
आपने देख लिया कंप्लीट वीडियो, कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए वो भी बताइएगा, क्या प्रॉब्लम है वो भी बताइएगा। और हमसे डायरेक्ट बातचीत करने के लिए टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से भी हमसे सारी बातचीत आप लोग कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपके लिए अच्छा लगा होगा और आप लोग जरूर मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट करेंगे। नेक्स्ट वीडियो आपके लिए बहुत ही जल्दी लेकर के आ रहा हूँ। चलिए वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you.